ये 700 mm का पाइप है, इसको आवश्यकता पड़ने पर 800 mm के पाइप में वेल्ड किया जाएगा।
अब उम्मीद बढ़नी शुरू हो गई है कि जल्द ही ये मजदूर बाहर निकलेंगे।
आज 13वां दिन है और आज उम्मीद ये की जा रही है कि देर शाम तक शायद कोई बड़ी कामयाबी मिल जाए।
हमें उम्मीद है भगवान की कृपा से कि जल्दी से जल्दी ये ऑपरेशन पूरा होगा, हमारे मजदूर भाई सभी बाहर आएंगे।
कोई बाधाएं हमारे रास्ते पे ना आए, कोई अड़चन और ना आए, ऐसे हम प्रार्थना करते हैं।
देश दुनिया की 40 खबरों के बाद वक्त है आज की सबसे बड़ी खबरों की डिटेल्स पड़ताल का। पहली खबर में बात करेंगे उत्तराखंड के उत्तरकाशी में जिंदगी के सबसे बड़े इम्तिहान की, क्योंकि देश इंतजार कर रहा है, दुआओं का दौर भी लगातार जारी है। 41 जिंदगियों की सकुशल घर वापसी के लिए अपनों की आंखें लगातार डबडबा रही हैं। रेस्क्यू की ये घड़ियां कब खत्म होंगी, कब तक सुरंग की कैद से जिंदगी को आजादी मिलेगी? 13 दिन बीतने को है, आखिर कब कामयाबी मिलेगी? एक बार फिर ये सवाल खड़े होने लगे हैं, क्योंकि मंजिल तक पहुंचने वाले कदम अचानक से थम जा रहे हैं और फिर वही रस्साकशी और कश्मकश का दौर शुरू हो रहा है। चिंता की लकीरें दूसरी खबर भी डाल सकती हैं, क्योंकि पड़ोसी मुल्क चीन ने एक बार फिर रहस्यमय बीमारी ने यहां पर दस्तक दे दी है, जिसके बाद दुनिया के हेल्थ एक्सपर्ट टेंशन में हैं और ये सोच रहे हैं कि क्या फिर लोगों को घरों में कैद होना पड़ेगा, क्या कोविड महामारी जैसी एक और बीमारी लोगों की परेशानी को बढ़ा देगी। इन तमाम सवालों के जवाब एक्सपर्ट से हम लेंगे। शुरुआत उत्तरकाशी से ग्राउंड रिपोर्ट से करेंगे, जहां हमारे सहयोगी अंकित गुप्ता और दीपक रावत मौके पर मौजूद हैं, उनसे बातचीत करेंगे, ताजा अपडेट वहां से हम लेंगे। लेकिन सबसे पहले बड़ी खबर से हम शुरुआत करने वाले हैं। उत्तरकाशी में रेस्क्यू ऑपरेशन का 13 दिन आज है और आज ही पूरा हो सकता है रेस्क्यू ऑपरेशन। ये बड़ी खबर और एक उम्मीद की खबर। उत्तरकाशी में रेस्क्यू का 13 दिन और आज भी रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। खबर यह है कि ऑगर मशीन से सुरंग में ड्रिल का काम लगातार किया जा रहा है और कोई अच्छी खबर आज शाम तक आ सकती है, ये उम्मीद की जा रही है। रेस्क्यू ऑपरेशन आज पूरा हो सकता है, बड़ी खबर है। कुछ ही घंटों में मिल सकती है अच्छी खबर और कभी भी बाहर आ सकते हैं 41 मजदूर, 41 जिंदगियां कभी भी बाहर आ सकती हैं। ये बड़ी खबर इस वक्त हम आपको दे रहे हैं। सुरंग में रेस्क्यू ऑपरेशन की फाइनल प्रैक्टिस की जा रही है। एनडीआरएफ की टीम ने मॉक ड्रिल वहां पर की।
अब किस तरीके से सभी जो भीतर फंसे हुए मजदूर हैं उनको सकुशल बाहर निकाला जाए, इसकी पूरी कोशिश वहां पर की जा रही है। और ये बड़ी खबर इस वक्त ये है कि आखिरी दौर में ये रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, ये कहा जा रहा है। देखिए, भले ही कुछ वक्त का और इंतजार जरूर है, पर एनडीआरएफ पूरी तरह से मुस्तैद है। क्या तैयारियां हैं, क्या वहां पर करने वाले हैं, इसी को लेकर आपको दिखाते हैं एक ग्राउंड रिपोर्ट।
आज पहली बार एनडीआरएफ को बुलाया गया था अंदर, वो जो पैरेलल टनल बनाई गई थी उसके अंदर, और एनडीआरएफ की जो टीम इस वक्त आपको नजर आ रही है, ये लोग टनल के अंदर गए। इन्होंने बाकायदा वहां पर एक मॉक ड्रिल की है, जिसमें ये देखा है कि जब ये लोग अंदर जाएंगे तो किस तरीके से 41 मजदूरों को बाहर निकालने के लिए पूरा रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जाएगा। देखिए, रेस्क्यू ऑपरेशन के दो अहम हिस्से हैं। पहला हिस्सा, जब एक पैरेलल टनल बनाई जा रही है जो कि 57 मीटर तक जहां पर मजदूर मौजूद हैं वहां तक वो टनल बनाई जा रही है। लेकिन दूसरा हिस्सा भी उतना ही महत्वपूर्ण है और उस दूसरे हिस्से में सबसे महत्वपूर्ण रोल होगा एनडीआरएफ की इस टीम का, जिसने कुछ देर पहले मॉक ड्रिल की है और इस मॉक ड्रिल के दौरान ये कोशिश की है कि कैसे ये इन 41 लोगों को बाहर निकाला जाए। और जैसी जानकारी मिली है कि एनडीआरएफ की टीम जब अंदर जाएगी उसके साथ में पैरामेडिकल की भी एक टीम होगी जो ये अंदर जाकर के इनिशियल चेकअप करेगी मजदूरों का, और जो ज़रूरत होगी जिसके आधार पर यह तय किया जाएगा कि किस मजदूर को सबसे पहले बाहर भेजना है, उस प्रायोरिटी के आधार पर एक एक करके मजदूरों को भेजा जाएगा।
तो ये ग्राउंड रिपोर्ट अंकित की आपने देखी, वहां पर मॉक ड्रिल किया गया एनडीआरएफ की तरफ से, ये जानकारी अंकित दे रहे थे। सीधे आपको ग्राउंड पर ही लिए चलते हैं। अंकित मेरे साथी वहां से जुड़ चुके हैं और दीपक भी लगातार बने हुए हैं, लेकिन सबसे पहले अंकित आप ही का रुख करते हुए, कितना वक्त लगेगा अभी और जो एक्सपर्ट्स की टीम वहां पर काम कर रही है, जो लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में मुस्तैदी के साथ जुटे हुए हैं, उनसे आपकी बातचीत हुई हो, क्या वो बता रहे हैं, कितना वक्त लगेगा और उम्मीद ये करें कि आज शाम तक ये ऑपरेशन पूरा हो जाएगा? अंकित।
दीपा, सबसे पहले एक बड़ा अपडेट दे देता हूं और वो ये है कि करीबन 15 मिनट पहले मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी यहां पर पहुंचे थे और अभी का उनका काफिला यहां से निकल रहा है। और पुष्कर सिंह धामी जब बाहर निकले हैं तो आज जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी वो एक सकारात्मक संदेश दे रही थी। यहां पर जो काम में जो लोग मॉनिटर कर रहे हैं पूरे रेस्क्यू ऑपरेशन को, उनके साथ जैसे उनका संवाद हुआ था, हालांकि हम जो एक दूरी से, निश्चित दूरी से करीबन 1 मिनट तक जो देख पाए हैं वो एक पॉजिटिव संदेश दे रही थी। अब बात करते हैं कि कितना और वक्त लग सकता है। इस वक्त के लिए एक दूसरी बड़ी खबर यह देना चाहूंगा कि जो सेकंड लास्ट पाइप है, जो नवा पाइप है, उसको अंदर पुश किया जा रहा है। और जो एक्सपर्ट्स हैं उनसे जब हमने बात की है तो उन्होंने ये कहा है कि अभी हम जो है करीबन 47 मीटर पर हैं और करीबन 52 मीटर तक हम आसानी से बिना किसी बाधा के पहुंच जाएंगे। ये एक बड़ा बयान है क्योंकि उनका ये कहना है कि ये जो हमने जीपीआर टेक्निक का इस्तेमाल किया, रिमोट सेंसिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया है, उससे हमको ये जानकारी मिली है कि 52 मीटर तक कोई दिक्कत नहीं है और उम्मीद ये कर रहे हैं कि 52 मीटर तक हम आसानी से पहुंच जाएंगे और जो ऑगर मशीन है वो अपनी फुल स्पीड से चलेगी। और इस लिहाज से अगर हम एक अनुमान लगाते हैं, जो हमने एक्सपर्ट से बात की है उस लिहाज से बता रहा हूं कि शाम को करीबन 5:30-6 बजे तक नवा पाइप अंदर पहुंच जाएगा और उसके बाद काम शुरू होगा आखिरी पाइप, 10वें पाइप की वेल्डिंग का, यानी कि 10वां पाइप 9वें पाइप से जोड़ा जाएगा और उसमें भी करीबन।
जी बिल्कुल ठीक है, 47 मीटर पर अभी हैं और 52 मीटर तक आसानी से आगे जा सकते हैं, ये जानकारी अंकित दे रहे हैं। और देखिए आगे पूरी उम्मीद तो अंकित यही है कि आज ये ऑपरेशन पूरा हो और जितने भी मजदूर अंदर फंसे हुए हैं वो सकुशल बाहर आए। यही दुआ पूरे देश में भी की जा रही है, प्रार्थनाओं का दौर लगातार जारी है। 13वें दिन टनल साइट पर एक और कोशिश की गई है। दिल्ली से 5 एक्सपर्ट सुरंग साइट पर पहुंचे हैं, ये बड़ी खबर है। एक्सपर्ट ने डिवाइस से टनल में मैपिंग की है, ये जानकारी सामने आ रही है। और टनल में 5 मीटर तक कोई मेटल नहीं है, ये बात भी सामने आई। 5 मीटर पाइप जाने के बाद फिर मैपिंग होगी।
अब जियोफिजिकल की टीम दिल्ली से बुलाई गई है जो ये देखेगी कि जहां पर ड्रिल किया जाना है उसके आगे जो मलबा है उसमें क्या कोई मेटल तो नहीं है, और अगर मेटल नहीं है तो वहां पर ड्रिलिंग किस तरीके से होगी। वो पूरी टीम इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। आपका बेसिकली क्या काम होगा यहाँ पर, किस तरह के काम में आप लगे हुए हैं?
या मैं जियो फिजिकल काम करते हैं सर। बेसिकली बॉडी में CT scan, MRI scan करते हैं ना सर, इस टाइप में हम ज़मीन में स्कैन करते हैं और ऑब्जेक्ट में स्कैन करते हैं। सो अभी फर्स्ट मेरे को RVNL call किया था। RVNL suppose ऊपर से ड्रिलिंग करने के लिए मेरे को बुलाया। सो ऊपर से टनल के ऊपर से हम रेसिस्टिविटी सर्वे किया, इलेक्ट्रिकल रेसिस्टिविटी इमेजिंग सर्वे किया। सो 320 चेनेज के साथ पास में। सो उस जगह में कुछ भी लेयर वेरिएशन और कुछ वाटर पॉकेट जोन के लिए हमारा मेन फोकस है। कल रात को पाइप का अंदर कुछ दिक्कत आया था, सो इसीलिए हमको बुलाया। हमारा टीम अंदर पाइप के अंदर GPR सर्वे किया, ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रेडार। सो उसमें ना सर कुछ सरिया टाइप हमारा डेब्रिस पोर्शन से 5 मीटर तक कुछ भी जरिया और कुछ मेटालिक ऑब्जेक्ट आ रहे हैं, मतलब हमको दिख जाएगा सर। सो इसीलिए मैं वो वाला सर्वे किया था। सो 5 मीटर तक हमको कुछ दिक्कत नहीं हमारा रिजल्ट में आया। सो थोड़ा स्मूथ चल जाएगा 5 मीटर तक। इसके बाद और कुछ आ रहा है मतलब हम दोबारा सर्वे करना पड़ेगा।
जो एक्सपर्ट की टीम पहुंची है वहां पर मौके पर उनसे बात कर रहे थे हमारे साथी दीपक रावत। सीधे उन्हीं का रुख कर लेते हैं, वो ग्राउंड पर लगातार मौजूद है, पल पल की जानकारी वहां से आपको दे रहे हैं। दीपक, जो एक्सपर्ट की टीम वहां पर पहुंची है उनसे आपने बातचीत की, वो भी कह रहे हैं कि 5 मीटर का जो दायरा है वहां पर बीच में कोई मेटल है नहीं और आसानी से वहां पर पहुंचा जा सकता है। उम्मीद अब यही कि जल्द ही ऑपरेशन पूरा हो जाएगा। ताजा अपडेट क्या है आपके पास?
बिल्कुल बिल्कुल दीपा, आज तो इसको ऑपरेशन को कंप्लीट होना ही है, ऐसा तमाम अधिकारी भी कह रहे हैं और रेस्क्यू टीम में लगे तमाम जो कर्मचारी हैं वो भी ये कह रहे हैं। तस्वीर आपको दिखा देता हूँ, ये लेटेस्ट तस्वीर आप देख रहे हैं टनल के भीतर की। जैसे जैसे सूरज ढलता है वैसे वैसे टनल के भीतर तक हमारा कैमरे की पहुंच बन जाती है और इस वक्त लाइट जल गई है और अंदर आप देखें तो तमाम जो वर्कर्स हैं वो लगे हुए हैं। तो जिस बात का जिक्र अभी अंकित कर रहे थे कि 9वां पाइप जो है वो उसको इंसर्ट किया जा रहा है और जिस तरीके की ये टीम, जिस टीम से हमने बात की, जो एक्सपर्ट की टीम बुलाई गई थी, जिन्होंने ये जानकारी दी कि 5 मीटर तक कुछ भी नहीं है, कोई भी हर्डल नहीं है। तो अगर 9वें पाइप को हम इस वक्त इंसर्ट कर रहे हैं तो आप ये मान के चलिए अगर मशीन ने फुल कैपेसिटी के साथ काम किया, जिसकी कैपेसिटी पर प्रति घंटे 6 मीटर छेदने की है, भेदने की है, तो उस स्पीड की अगर बात करें तो 1 घंटे के भीतर ये 9वां पाइप इंसर्ट हो जाएगा और उसके बाद दूसरे पाइप को वेल्ड करना होगा, वेल्ड करने के लिए 2 घंटे का वक्त देना होगा और फिर उसके बाद 10वां पाइप उसमें इंसर्ट किया जाएगा, जिसमें भी 1 घंटे का वक्त और लगेगा।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
तो ये दोनों पाइप जब चले जाएंगे तो सब बाहर आ जाएंगे।
देखिए, नौवां पाइप टनल में डाला वहां पर जा रहा है, दीपक ये जानकारी दे रहे हैं। और 5 मीटर तक बीच में कोई मेटल नहीं है, जिस वजह से आसानी वहां पर होगी आगे बढ़ने में। रेस्क्यू ऑपरेशन पर ये बड़ा अपडेट आप जान लीजिए, नौवां पाइप टनल में डाला जा रहा है, दीपक ये बता रहे थे। और अब तक 47 मीटर तक ये पाइप पहुंचा के 52 मीटर तक ड्रिलिंग में कोई परेशानी आगे नहीं आएगी। और इसीलिए कहा यह जा रहा है कि ऑगर मशीन अगर सही तरीके से काम करती है, फुल स्पीड में काम करती है, तो शाम तक कोई अच्छी खबर वहां से सामने आ सकती है। दीपक और अंकित लगातार बने। 13 दिन का इंतजार, मुसीबत पर अंतिम प्रहार। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में 41 जिंदगियों का रेस्क्यू ऑपरेशन लगातार जारी है। आज ही खुशखबरी मिलने की पूरी उम्मीद है। ये तमाम तस्वीरें इसकी गवाही दे रही हैं जो हम आपको दिखा भी रहे हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर किस तरीके से चल रहा है, एनडीआरएफ की टीम किस तरीके से वहां पर मॉक ड्रिल कर रही है और वीके सिंह वहां पर पहुंचे, जायजा लिया किस तरीके से रेस्क्यू ऑपरेशन वहां पर चल रहा है। और अंदर भी मजदूर सुरक्षित हैं, इसको भी बार बार सुनिश्चित किया जा रहा है। ये कहा जा रहा है कि वहां पर सभी सेफ हैं और रेस्क्यू में जो देरी हुई उस पर सवाल खड़े हो रहे हैं, वो जरा जल्दी से आपको हम बता दें। 13 दिन सब्र और कामयाबी कब? देखिए 13 दिन आज है रेस्क्यू ऑपरेशन का, इतना वक्त आखिर क्यों लगा? सबसे पहला सवाल यह है कि 13 दिन से रेस्क्यू कब मिलेगी आजादी। दूसरा सवाल आप देख लीजिए, क्यों बार बार ऑगर फेल हो रही है, बार बार ऑगर खराब हो जा रही है? सुरंग के अंदर मैपिंग मशीन 13वें दिन ही क्यों भेजी गई? हालांकि इसको लेकर सवाल पहले भी उठते रहे। पाइप के रास्ते की रुकावट पहले पता क्यों नहीं की गई? सवाल नंबर 4 ये है। और साथ ही बार बार चूक आखिर कहां पर हो जा रही है, इसको लेकर भी बहुत बड़ी बातें सामने आ रही है। सबसे बड़ा रेस्क्यू फिर हीला हवाली क्यों? इसको सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन कहा जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी ये हीला हवाली क्यों की जा रही है? ये लापरवाही एक तरीके से क्यों कहां पर हो गई? अंकित का रुख कर लेते हैं जो मौके पर लगातार बने हुए हैं। अंकित, 13वां दिन आज है, इन तमाम सवालों के बारे में भी चर्चा आपसे हम करें कि इतना वक्त आखिर क्यों लगा? बार बार ऑगर मशीन जो फेल हो रही है उसको लेकर भी सवाल, मैपिंग मशीन को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं। अब आज को लेकर आप भी ये कह रहे थे कि शुभ समाचार मिल सकता है, लेकिन जो पिछले सवालों का जन्म हुआ है उनका भी जवाब लेना ही होगा। अंकित।
दीपा, उन सवालों का जवाब हम जरूर देंगे, लेकिन इस वक्त के लिए एक बड़ी खबर आपको देना चाहूंगा, अपने दर्शकों तक पहुंचाना चाहूंगा और उन परिवार वालों तक पहुंचाना चाहूंगा जिनके अपने लोग यहां फंसे हुए हैं। अब तक जैसे हमको जो जानकारी मिल रही है एक्सपर्ट से बात करने के बाद में, उससे अनुमान ये लगाया जा रहा है कि रात में 9 बजे से लेकर 11 बजे तक अगर सब कुछ ठीक रहा, एक हालांकि उसमें क्लॉज है, अगर सब कुछ ठीक रहा तो रात में 9 बजे से 11 बजे तक जो पैरेलल टनल बनाने का काम है वो पूरा हो जाएगा। इस वक्त के लिए एक बहुत बड़ी खबर है इस रेस्क्यू ऑपरेशन के लिहाज से। अगर जो अब तक अनुमान लगाया जा रहा है उस लिहाज से सब कुछ चला तो रात में 9 बजे से लेकर 11 बजे तक ये पैरेलल टनल बनाने का काम शुरू हो जाएगा और उसके बाद करीबन 1 से 1.5 घंटे का वक्त अंदर लगेगा जब एनडीआरएफ के जवान जाएंगे और इनको मजदूरों को निकालना शुरू करेंगे। तो रात में करीबन 12 बजे के आसपास, हम 11 से 12 बजे के आसपास अनुमान लगाया जा रहा है कि मजदूर बाहर निकलने शुरू हो सकते हैं। और ये इस रेस्क्यू ऑपरेशन के लिहाज से इस वक्त के लिए एक बहुत बड़ी खबर है, क्योंकि एक्सपर्ट ये उम्मीद कर रहे हैं कि अब ज्यादा दिक्कतें नहीं आएंगी और काफी हद तक मुमकिन है कि रात से 9 का 11 का वो वक्त जब जो है ये टनल बनाने का काम, पैरेलल टनल बनाने का काम शुरू हो जाएगा।
जी बिल्कुल ठीक है अंकित, और यही उम्मीद तो पूरा हिंदुस्तान भी कर रहा है। जो पीड़ित परिजन हैं वो भी इसकी उम्मीद कर रहे हैं। दुआओं का दौर भी लगातार जारी है। 9 से 11 बजे का वक्त आप बता रहे हैं कि तब जो है अच्छी खबर सामने वहां से आ सकती है। 41 जिंदगियों के लिए दुआ का दौर लगातार जारी, परिजन अपनों की रिहाई सलामती के लिए दुआ कर रहे हैं, लोगों की प्रार्थना सभी सकुशल बाहर निकले, पूरा हिंदुस्तान ही दुआ कर रहा है। साथ में जो परिजन है वो भी अपनों की सलामती की लगातार दुआ कर रहे हैं।
प्रत्येक दिन हमको यही सूचना मिल रहा है कि शाम तक या सुबह तक में वो बाहर आ जाएगा, सही सलामत सुरक्षित आ जाएगा। यही धैर्य हमको दिया जा रहा है और दिन रात जो है सो आंसू छोड़ करके तीसरा कुछ नहीं बह पा रहा।
हम लोग बहुत दुखी हो रहे हैं कि वो लोग कब तक में निकलेंगे। बहुत दिन हो गए वहाँ पर, मतलब वो लोग किस हाल में होंगे पता तो है, परंतु उन लोगों को देखे नहीं है तो अच्छा नहीं लग रहा।
हमरा उत्तरकाशी के मंत्री जी से यही अनुरोध है, विनती है कि जितना जल्दी हमारा बेटा को बाहर करवा दें और सब लोग को सुरक्षित निकलवा दें।
हमनी त बाड़ी कृपा में बाजी के कब हमर लड़का निकल जाए। हाँ, भगवान से प्रार्थना करी कब हमर लड़का निकल जाए।
रेस्क्यू ऑपरेशन बहुत तेज़ चल रहा है वहाँ पर। दिल को इत्मीनान है हमारे। देखिए टनल से बाहर आ जाएगा तब तो क्या कहना है। उम्मीद पर दुनिया है, उम्मीद पर हम हैं, ऊपर वाला सब ठीक कर देगा।
यही मतलब उम्मीद हम लगा के रखे हैं कि आज इंशाअल्लाह जल्द से जल्द लोग निकाल दिए जाएंगे और जितने लोग उसमें फंसे हुए सब सुरक्षित निकले। और वाले से यही दुआ कर रहे हैं कि सब अपने अपने घर पहुँचे, मेरे पति भी घर आ जाए।
जो 41 मजदूर अंदर फंसे हुए हैं उनके परिजनों को आपने सुना। इसी बीच बड़ी खबर आपको बता दें, रेस्क्यू ऑपरेशन पर देखिए प्रधानमंत्री की नजर लगातार बनी हुई है। रेस्क्यू में रुकावट की पीएम ने जानकारी ली है। सभी 41 जिंदगियों को बचाने की कोशिश लगातार की जा रही है। पीएम को इसकी फिक्र भी है, लगातार वो अपडेट ले रहे हैं। सभी को बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्था के निर्देश है पीएम की तरफ से। घर भेजने के इंतजाम करने के भी निर्देश दिए गए हैं। पीएम मोदी की लगातार नजर और बार बार यही कहा जा रहा है कि सकुशल सभी को बाहर निकाला जाए और सबको घर अपने भेज दिया जाए। बात उस रहस्यमयी बीमारी की जिसने दुनिया को फिर से दहशत में डालने का काम किया है। पड़ोसी मुल्क चीन में एक बार फिर रहस्यमयी बीमारी ने दस्तक दे दी है, जिसके बाद दुनिया के हेल्थ एक्सपर्ट टेंशन में हैं और ये सोच रहे हैं कि क्या फिर लोगों को घरों में कैद होना पड़ेगा, क्या कोविड महामारी जैसी एक और बीमारी लोगों को परेशानी में डाल सकती है। इन तमाम सवालों के जवाब एक्सपर्ट से हम जानेंगे। हमारे साथ जुड़ गए हैं doctor Sanjeev Chaubey ji, internal medicine हैं, वो सीधे ज्वाइन कर चुके हैं, उनकी तस्वीर आप देख रहे हैं। डॉक्टर अंशुमान कुमार हमारे साथ हैं, कैंसर सर्जन, उनसे भी हम बातचीत करेंगे इसको लेकर। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे बड़ी खबर की जो सामने आ रही है चीन से। चीन में रहस्यमय बीमारी का साया है। चीन के अस्पतालों को लेकर कहा जा रहा है कि मरीजों की भीड़ वहां पर देखी जा रही है। बच्चों में सबसे ज्यादा बीमारी ये फैल रही है। WHO ने बीमारी को लेकर चिंता जाहिर की। नेपाल में भी कहा जा रहा है कि बीमारी को लेकर अब टेंशन बढ़ गई है। बड़ी खबर, बच्चों में सबसे ज्यादा इस बीमारी का प्रकोप देखा जा रहा है। रहस्यमय बीमारी का साया चीन में एक बार फिर से कोविड के बाद, और चीन के अस्पतालों में मरीजों की भारी भीड़ देखी जा रही है। और खबर यह कि बच्चों में सबसे ज्यादा इसका प्रकोप देखा जा रहा है। WHO ने भी चिंता इसको लेकर जाहिर की है। देखिए चीन में ये नया खतरा आखिर है क्या, आपको विस्तार से हम बताएं बड़ी एलईडी के जरिए। बीमारी क्या है वो आप जान लीजिए। सबसे पहले रहस्यमय ये बीमारी है, अभी तक इसका पता नहीं चल पाया कि ये आखिर है क्या, परेशानी क्या है। देखिए निमोनिया हो रहा है, फेफड़ों में दिक्कत इससे लोगों के हो रही है और साथ ही सबसे ज्यादा प्रभावित इससे बच्चे हैं और सबसे ज्यादा प्रकोप उत्तरी चीन में इसका दिखाई दे रहा है। और इसके साथ ही बीमारी की वजह क्या है ये जानने की लगातार कोशिश, लेकिन अभी तक इसका पता नहीं चल पाया। तेज बुखार भी इससे आ रहा है, संक्रमण एक से दूसरे में लगातार फैल रहा है। बीजिंग में स्कूल बंद किए गए हैं इस रहस्यमय बीमारी के मद्देनजर। लगातार टेंशन किस तरीके से बढ़ रही है। अस्पतालों में कहा जा रहा है सबसे ज्यादा जो मरीज आ रहे हैं उनमें बच्चों की संख्या है। चीन में आफत से कहां कहां दहशत है वो भी जल्दी से आप जान लीजिए। चीन में तो लगातार अस्पताल फुल होते जा रहे हैं, मरीजों की संख्या बढ़ रही है, लेकिन देखिए नेपाल में भी इसको लेकर खौफ है। नेपाल में अलर्ट जारी किया गया है इसको लेकर। प्रचंड सरकार एक्शन मोड में वहां पर आ गई है इस रहस्यमय बीमारी को लेकर और साथ ही निगरानी बढ़ाने के निर्देश नेपाल में भी दे दिए गए हैं। WHO ने हर घंटे का डेटा मांगा है किस तरीके से यह बीमारी बढ़ रही है, किस तरीके से मरीजों की संख्या बढ़ रही है, इसको लेकर कहा जा रहा है कि WHO ने भी हर घंटे का डेटा मांगा हुआ है। हमारे साथ दो खास मेहमान जुड़े हैं। सबसे पहले संजीव चौबे सर का रुख कर लेते हैं।
जो ये बीमारी की दस्तक हुई है सर चीन में, उसको लेकर बहुत सारे सवालों का जन्म हालांकि हो गया है। कोविड के टाइम पे जो हुआ, जो प्रयोग किया चीन ने, उसके बाद यह विश्वास का भाव है चाइना को लेकर। अब इस जो रहस्यमय बीमारी जिसको कहा जा रहा है उसको लेकर अभी ताजा अपडेट क्या है, किस तरीके से ये बढ़ रहा है सर?
देखिए, ये बीजिंग और जगह है लियाओनिंग, जो वहाँ से 800 किलोमीटर की दूरी पे है और वहाँ पे चिल्ड्रंस के अंदर में निमोनिया के केसेस देखे गए हैं। और जो ज़्यादा डिक्लेरेशन है अभी तक यहाँ तो शंघाई में भी हो रहा है, लेकिन यहाँ पे जो निमोनिया पाया गया वो ज़्यादा माइकोप्लाज्मा का बताया गया है।
जी
और वो जो रहस्यमयी जो बता रहे हैं वो रहस्यमयी ऐसा कुछ नहीं है, वो बहुत जल्दी पता चल जाएगा, क्योंकि कोई भी इस स्थिति में नहीं है कि वो, और हमने कोविड में काफ़ी कुछ, हमारी टेक्नोलॉजी काफ़ी कुछ हद तक बढ़ चुकी है, बस it's a matter of week time that they will declare the truth की एग्जैक्टली, बट it's definitely कोई नया स्ट्रेन नहीं है, ये सिंपल कोल्ड फ्लू जो वेदर चेंज में होता है स्पेशली इन विंटर, ये वही है। तो ऐसा इसको डरने वाली बात नहीं है, क्योंकि वैक्सीन तो सभी जगह पे लगभग लगा रहे हैं, बस हमें सिर्फ जागरूकता की जरूरत है कि हम थोड़ा सा अलर्ट रहें इसको लेकर।
ठीक है, डरने की आवश्यकता नहीं है, जागरूक होने की आवश्यकता है आप ये कह रहे हैं, और बहुत जल्दी इसका पता भी चल जाएगा कि आखिर ये बीमारी है क्या। अंशुमन कुमार सर भी हमारे साथ हैं। सही, इस बीमारी को लेकर जैसे कि सर बता रहे थे संजीव सर कि डरने की ज्यादा आवश्यकता है नहीं। अब चीन को लेकर बहुत सारे सवाल भी खड़े हो रहे हैं कि क्या ये फिर से चाइना का प्रयोग है या फिर वाकई में कोई बीमारी है जो चाइना से अब नेपाल तक भी पहुंच रही है।
जी, देखिए, जो विज्ञान की बात डॉक्टर संजीव ने वहां के इंफॉर्मेशन पे कहा कि माइकोप्लाज्मा निमोनी जो बच्चों में निमोनिया कराने का एक कॉमन वजह है, इसी का स्प्रेड है, उसी का एग्लूटिनिन टेस्ट मतलब एंटीजन एंटीबॉडी मिला है, ये बिल्कुल ठीक है। लेकिन चाइना क्योंकि अविश्वास के दायरे में हर समय आ जाता है तो साइंस को भी पीछे छोड़ देता है, समस्या यहाँ हो रही है। तो दो तीन चीजें हो सकती हैं कि एक हो सकता है कोविड का कोई नया स्ट्रेन आया हो, दूसरा होता है कोरोना वायरस एक बहुत बड़ा ग्रुप है जिसमें कोविड एक है, कोरोना वायरस कोई आरएनए वायरस है, कोई नया स्ट्रेन लेके बच्चों में निमोनिया करा रहा हो, इसकी संभावना है। एक पॉसिबिलिटी जरूर बन रही है कि नॉर्मल से पिछले 3 साल में चाइना में इस सीजन में इस तरह के निमोनिया नहीं देखे गए थे, इस बार देखे गए हैं।
जी
तो एक संभावना नए पैथोजन की, दूसरी संभावना जो टेक्निकली हम लोग कहते हैं इम्यूनिटी डेथ, उधार वाली चीज जो होती है इम्यूनिटी, क्योंकि अभी तक दिसंबर तक चाइना लॉकडाउन की स्थिति में चल रहा था, अब सडनली खोला है, तो अदर देन कोविड भी जो पैथोजन को जगह नहीं मिल रही थी वो जगह मिली होगी और आउटब्रेक करा दिया। इसको इम्यूनिटी डेट कहते हैं हमारे साइंस के प्रिंसिपल में। तो एक संभावना इसकी बन रही है, लेकिन जो भी बन रही है, है इन्फेक्शस डिजीज, संक्रामक बीमारी है।
जी,
चाइना तो अपना काम कर ही रहा होगा, लेकिन एडजॉइनिंग कंट्री जिनसे उनका आवागमन है उनको ध्यान देना चाहिए।
जो पड़ोस मुल्क हैं उनको भी ध्यान देने की आवश्यकता है। ठीक है सर, आप रहे हमारे साथ। चीन में फैली बीमारी पर भारत की भी लगातार नजर है, सावधानी यहां पर भी लगातार बरती जा रही है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बयान इसको लेकर जारी किया गया है। चीन में इन्फ्लुएंजा के हालात पर नजर है ये कहा गया, और हर आपात स्थिति से निपटने को हम तैयार हैं ये कहा गया है केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से। और देखिए, चीन में बीमारी लगातार फैल रही है, लेकिन आसपास के जो मुल्क हैं उनको भी सावधान रहने की जरूरत है, आवश्यकता है। और इस पर भारत का रिएक्शन ये है कि हम एकदम तैयार, हमारी नजर वहां पर बनी हुई है। संजीव चौबे सर लगातार बने हुए हैं। सर, जैसे कि अभी अंशुमन कुमार सर भी कह रहे थे कि आसपास के, हालांकि बहुत परेशानी वाली बात तो इसमें है नहीं, क्या है और कैसे ये फैल रहा है, किन पर ज्यादा इसका प्रकोप हो रहा है, इसको लेकर बहुत सारी बातें जल्दी साफ भी हो जाएंगी, लेकिन आसपास के जो मुल्क है उनको एहतियात बरतने की आवश्यकता है, सावधान रहने की आवश्यकता है। संजीव सर।
देखिए, अभी ऐसे इंडिया और चाइना की कोई डायरेक्ट फ्लाइट नहीं है तो, लेकिन इंडिया चाइना वीज़ा इशू कर रहा है इंडिया के लिए, तो जो वो थ्रू हांगकांग या सिंगापुर रूट से लोग ट्रैवल कर रहे हैं और वापस भी आ रहे हैं। तो जो भी अगर हमें करना है वो एयरपोर्ट पे जो पोर्ट ऑफ एंट्री है उस जगह को अगर थोड़ा सा भी स्नीजिंग या कफिंग या क्वारंटीन वाली स्थिति आती है तो बाकायदा उसको चेक करके हम इंडिया में ही डिटेक्ट कर सकते हैं कि ये किस तरह का निमोनिया वो कैरी करके आ रहे हैं या किस तरह का फ्लू कैरी करके आ रहे हैं। Although they are vaccinated, लेकिन वो पता करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, हम लोग पता कर सकते हैं। क्योंकि ट्रैवलिंग जो लोग भी यहाँ पे बिजनेस ट्रेडर्स आते हैं वो थ्रू हांगकांग आ रहे हैं और probably they are carrier also.
जी ठीक है, तो भारत को ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप कह रहे हैं कि डायरेक्ट फ्लाइट नहीं है तो आवागमन डायरेक्ट नहीं है, जिस वजह से परेशानी हमारे लिए बड़ी नहीं हो सकती है। इसी बीच में एक और बड़ी खबर क्या है वो जल्दी से बता दें दर्शकों को। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन प्रोमेड का दावा इसी को लेकर सामने आया है। वायरस का प्रकोप बीजिंग लियोनिंग में ज्यादा है ये कहा गया। लियोनिंग से हुई बीमारी की शुरुआत प्रोमेड ने कहा। प्रोमेड ने कोविड से सबसे पहले चेताया था, ये आपको याद होगा। प्रोमेड ने दुनिया को कोविड की जानकारी दी थी सबसे पहले, और अब प्रोमेड का दावा यह है इस रहस्यमयी बीमारी को लेकर कि वायरस का प्रकोप बीजिंग और लियोनिंग में ज्यादा है। लियोनिंग से इस बीमारी की शुरुआत हुई और प्रोमेड ने कोविड से पहले भी चेताया था कि इसका प्रकोप लगातार बढ़ सकता है। अंशुमन कुमार जी लगातार बने हुए हैं। अंशुमन कुमार जी, ये प्रोमेड का दावा ये भी दिखाई दे रहा है कि इसका सबसे ज्यादा, जैसे कोविड के टाइम पे हुआ था कि वुहान एपिसेंटर बना था कोविड का, अब ये कहा गया कि बीजिंग और लियोनिंग में यानी कि उत्तरी चाइना में ज्यादा प्रकोप है इस वायरस का।
जी बिल्कुल ठीक बात है। प्रोबेट ने पहले आगाह किया था और उसकी बात सच निकली, और उसके आगाह करने पे चीज को हम कहते हैं साइंस में कंफाउंडिंग फैक्टर, मतलब चीन पे उसने भी शक शुबा की निगाह से देखा था कि ये डाटा सही नहीं दे रहा है और इसका आउटब्रेक होने का पूरा पूरा चांस है। अभी भी प्रोमेड वार्न कर रहा है। जो मैंने बात बताई रेस्पिरेटरी वायरस है, मतलब संक्रमण से ही फैलेगा, तो रेस्पिरेटरी एटिकेट, क्वारंटीन और जो हमें एहतियात लेना हमारा सिस्टम जो है, ICMR हो, मंत्रालय हो, सबके पास सारी सुविधा, सारी इंफॉर्मेशन होती है। चाइना कितना भी छुपाए, हमें अपना अलर्ट रहना है, हमें उसके डाटा पे, उसके रिपोर्ट पे ज्यादा ट्रस्ट नहीं करना है, हमें अपने कंट्री को जरूर देखना है।
बिल्कुल ठीक है, क्योंकि कोविड के टाइम पे जो सवाल उठे थे, तमाम स्टडीज सामने आई थी और उनमें ये कहा गया था कि चाइना में प्रयोग किया गया जिसके बाद कोविड फैला, ये कहा गया तब भी कोविड के वक्त में। और जो तमाम जानकारियां सामने आई उसी के बाद अब सवाल इस रहस्यमय बीमारी को लेकर भी उठ रहे हैं कि ये बीमारी क्या कोई चीन का प्रयोग तो नहीं है। ड्रैगन बीमार, कोविड रिटर्न का नया प्रहार, बड़ी खबर जान लीजिए आप। यूएस जर्नलिस्ट के दावे से बड़ी खबर सामने आई है। चीन में नई बीमारी से टेंशन में एक्सपर्ट है। कोविड के नए स्ट्रेन की आशंका जाहिर की जा रही है। बीमारी और कोविड के लक्षण एक जैसे दिखाई दे रहे हैं और चिंता किस तरीके से चीन में बढ़ गई है इस नई बीमारी को लेकर, इसी पर यूएस जर्नलिस्ट के दावे से बड़ी खबर आपके सामने हम रख रहे हैं। कोविड के नए स्ट्रेन की आशंका इसको लेकर जाहिर की जा रही है। बीमारी और कोविड के लक्षण एक जैसे नजर आ रहे हैं। देखिए, चीन में बीमारी WHO की धड़कन किस तरीके से बढ़ी है, कुछ डिटेल्स हैं वो जल्दी से आपको बड़ी स्क्रीन के जरिए हम बता दें। क्या जानकारी मांगी है WHO ने, वो देखिए आप। बच्चों में सांस से जुड़ी परेशानी के बारे में जानकारी मांगी गई है। कहा गया कि कह नहीं सकते कि ये मामला सांस के संक्रमण से जुड़ा है या फिर नहीं है। और साथ ही ये देखिए आप, निमोनिया के बढ़ते मामलों की स्थिति पर कड़ी निगरानी की जरूरत है, ये WHO ने बात कही है। और इसके अलावा WHO भी किस तरीके से परेशान है और एहतियात बरतने के लिए कहा गया कि दो खास मेहमान लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, संजीव चौबे और अंशुमन कुमार लगातार बने हैं। सबसे पहले संजीव चौबे का रुख कर लेते हैं। अब ये दावा यूएस जर्नलिस्ट ने भी किया कि चीन में इस बीमारी के बाद हड़कंप है, वहां पर टेंशन में एक्सपर्ट हैं कि बीमारी किस तरीके से बढ़ रही है और इसलिए सबसे ज्यादा और चुनौती हो जाती है संजीव सर, क्योंकि कोविड के लक्षण और इस रहस्यमय बीमारी के लक्षण एक जैसे नजर आ रहे हैं शुरुआत में।
कोविड के लक्षण भी फ्लू के ही लक्षण जैसे होते हैं, फ्लू वाले ही लक्षण कोविड के लक्षण हैं और इसके भी लक्षण भी फ्लू वाले ही हैं।
जी।
तो ये डिफ्रेंशिएट करना तो मुश्किल है कि ये कोविड पॉसिबिलिटी एक हो सकती है, आने वाले टाइम में स्टडी ही बताएगी कि शायद ये कुछ नया स्ट्रेन की हो सकता है, ये एक पॉसिबिलिटी है, अजम्पशन है। अभी तो ये मान के हम लोग चल रहे हैं कि एक कॉमन कोल्ड, कॉमन फ्लू जो हमारे नॉर्मली विंटर सीजन में अक्टूबर नवंबर में होता है। सवाल यहाँ पे ये है कि बीजिंग और लियाओनिंग जो दो जगह है वहाँ पे बच्चों में क्यों हो रहा है, और दूसरा ये है कि वहाँ की जो जेनेटिक टेस्टिंग वगैरह काफ़ी जोर से उन लोग कर भी रहे हैं, और ये मैंने आपको पहले ही बोला कि hopefully within week time सब लोगों को मालूम चल जाएगा कि ये क्योंकि इतना तो अभी तक हमें जो खबर है ये कोई नया स्ट्रेन नहीं है जो डिक्लेरेशन आया है, और दूसरा ये है कि ये कोई कोविड वाला कोई नया नहीं, नया वेरिएंट नहीं है।
जी ठीक है, कोविड का कोई नया स्ट्रेन नहीं है, कम से कम ये अभी आप कह रहे हैं कि ये जानकारी तो हासिल हो गई है, इससे कोविड से जोड़कर इसको देखना सही नहीं होगा।
तो
एक हफ्ते के भीतर जो पूरी तस्वीर है वो साफ होगी। अंशुमन कुमार जी, अब परेशानी इसलिए ज़्यादा बढ़ी क्योंकि बच्चों और युवाओं में इसका अटैक ज़्यादा हो रहा है कहा जा रहा है। जितने भी अस्पताल है बीजिंग के या फिर और शहर के, वहाँ पर सबसे ज़्यादा मरीज जो भर्ती हो रहे हैं वो बच्चे और वहाँ पर जो युवा है उन पर इसका अटैक ज़्यादा हो रहा है। WHO ने जो चिंता जाहिर की उस पर आपका रिएक्शन इसी से जोड़ते हुए।
जी जी बिल्कुल। देखिए, WHO कोई ऐसी छोटी बॉडी नहीं है कि छोटी बातों पे वो चिंता जाहिर कर दे। आप भी समझ रहे हैं, जब तक कि पूरे विश्व को किसी बात से खतरा नहीं होने की संभावना हो तो WHO उस पर इंटरफेयर नहीं करता है। एक कमी जो WHO के पार्ट पे मुझे लगती है कि जब सिर्फ रिपोर्ट के आधार पे अगर WHO बैठा रहेगा तो मैं ये नहीं मानता हूं कि चाइना के पास तकनीक की इतनी कमी है कि इतने समय के निमोनिया के बाद वो स्ट्रेन डिटेक्ट नहीं कर पा रहा है, इतना भी नहीं बता पा रहा है कि बैक्टीरियल है, वायरल है, वायरस है तो कौन सा वायरस है। दूसरी बात, जो जर्नलिस्ट सस्पेक्ट कर रहा है कोविड के बारे में, इसकी संभावना हो सकती है बिल्कुल, क्योंकि स्ट्रेन चेंज करेगा।
जी
उनके यहाँ एक उनकी वैक्सीन काम नहीं की थी, लॉकडाउन रखा था, जैसा मैंने बताया इम्यूनिटी डेथ में थे वो लोग। इन सबको देखते हुए हो सकता है जैसे हमारे यहाँ स्टिल्थ ओमिक्रॉन आया था उस टाइप का कोई वायरस म्यूटेट होके आ चुका और कोविड जैसा ही रूप ले, तो WHO कोई गलत नहीं कर रहा, लेकिन उसको चाहिए
बिल्कुल ठीक है, ठीक है सर, आप ये कह रहे हैं कि हाथ पर हाथ धरे नहीं बैठना होगा, अपने स्तर पर भी आगे बढ़ना होगा और पता लगाना होगा कि ये बीमारी आखिर है क्या। ठीक है, नई बीमारी को लेकर सवालों में चीन एक बार फिर से आ गया है। अमेरिकी जर्नलिस्ट ने गंभीर सवाल चाइना पर उठाए हैं। बायो वेपन से अमेरिका में तबाही की प्लानिंग ये कहा गया है, ये बड़ी खबर अमेरिकी जर्नलिस्ट की तरफ से। गंभीर सवाल चाइना को लेकर, बायो वेपन से अमेरिका में तबाही की प्लानिंग की जा रही है कहा गया। सैन फ्रांसिस्को में मिले थे बाइडेन और जिनपिंग, ये कहा गया है, और साथ ही बाइडेन ने जिनपिंग को कहा था तानाशाह। क्या कुछ कहा है अमेरिकी जर्नलिस्ट ने वो आपको हम बता दें। उनकी तरफ से कहा गया ये प्लानिंग है, बायो वेपन से अमेरिका को तबाह करने की कोशिश की जा रही है। क्या 2020 को दोहराने की कोशिश में चीन है, ये अमेरिकी जर्नलिस्ट के सवाल। और क्या बायो वेपन से अमेरिका में तबाही की प्लानिंग चाइना कर रहा है, इसको लेकर भी सवाल खड़े किए गए हैं। 24 में अमेरिकी चुनाव से पहले बायो वेपन का इस्तेमाल होगा, ये अमेरिकी जर्नलिस्ट के सवाल हैं जो चाइना को लेकर उनकी तरफ से खड़े किए गए हैं। और इन्हीं सवालों के इर्द गिर्द देखिए अब आगे किस तरीके से रिएक्शंस आएंगे ये भी जानेंगे। लेकिन संजीव सर, इसको लेकर आप किस तरीके से अपना रिएक्शन और कमेंट देंगे, क्योंकि ये अमेरिकी जर्नलिस्ट ने कहा है कि चीन पर भरोसा आप नहीं कर सकते, बायो वेपन के तौर पर इसका इस्तेमाल करके अमेरिका को तबाह करने की प्लानिंग है, ये सीधे सीधे चाइना पर सवाल है।
देखिए, दोनों कंट्री एक दूसरे को ब्लेम करते हैं। अभी हमने ये भी देखा गया कि चाइना के यूएस सॉरी अमेरिका के लैब में चूहों पे, डेड चूहों पे they are कुछ वो लोग HIV को लेकर और कुछ अलग बीमारी, इवन ट्यूबरकुलोसिस को भी लेकर उन लोग ज़्यादा उसको शार्पन कर रहे हैं उससे इन्फेक्शन रेट को।
जी
तो ये जो डिप्लोमेटिक है, डिप्लोमेसी और ये जो पॉलिटिकल कनेक्शन है, इस पर तो मैं ज़्यादा कुछ कमेंट नहीं कर सकता। रही बात यहाँ पे WHO पे जो सवाल है, WHO पिछली बार चूक गया था और क्योंकि बहुत, और दूसरी एक बात यह है कि उसमें सारा ब्लेम और सारा चीज़ चाइना पे आ गया था, जिसकी वजह से चाइना को।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है, ठीक है सर। पिछली बार कोविड के वक्त में बहुत सारे सवाल और बहुत आरोप चाइना पर लगे थे। अंशुमन कुमार जी, इन अमेरिकी जर्नलिस्ट के सवाल पर आपका क्या रिएक्शन?
जी बिल्कुल, इनका सवाल बिल्कुल जायज है, मैं इनके साथ हूँ, इसलिए कि संजीव ने भी यही बात रिपीट की कि WHO भी पिछली बार चुका था और ये तो रहस्य में ही रखते हैं हर समय चाइना वाले। तो WHO को प्रोएक्टिव होना चाहिए और WHO के मेंबर जितने कंट्री हैं इंक्लूडिंग इंडिया, उनको प्रेशर डालना चाहिए WHO पे कि आप जल्दी से इसको कंटेन करो, रोको और पता करके बताओ, हमें रिपोर्ट दो। चाइना के भरोसे आप नहीं रह सकते हैं। अगर किसी ने सस्पेक्ट किया, वो इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट है जो यूएस का है, कोई छोटा जर्नलिस्ट नहीं है, तो उसको अगर उसकी बातों को लाइटली नहीं ले।
बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अब जो जर्नलिस्ट ने बातें कही हैं उसको लाइटली नहीं ले सकते हैं और आप कह रहे हैं कि WHO को प्रोएक्टिव होना होगा। जो सवाल उठाए हैं चाइना पर अमेरिकी जर्नलिस्ट ने वो बहुत गंभीर हैं, आप ही कह रहे हैं। आप दोनों का बहुत शुक्रिया सर, विस्तार से बातचीत के लिए भी और जानकारी के लिए भी। सुरंग में फंसे 41 मजदूर शाम तक आ सकते हैं बाहर। जारी है ऑर्गन मशीन से ड्रिलिंग का काम। टनल के अंदर एनडीआरएफ ने रेस्क्यू की तैयारियां परखी। सुरंग हादसे पर पीएम मोदी ने फिर की सीएम धामी से बात। रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए जानकारी, मजदूरों को सुरक्षित घर भेजने के दिए निर्देश। टनल के अंदर करीब 49 मीटर तक हो चुकी है ड्रिलिंग। अगले 5 मीटर तक सुरंग में कोई बाधा नहीं है। देर शाम बाहर आ सकते हैं सभी श्रमिक। विदेशी टनल एक्सपर्ट अर्नोल्ड डिक्स का बड़ा बयान, कहा अब तक 3 बार खराब हो चुकी है मशीन। सुरंग में फंसे सभी लोग पूरी तरीके से सेफ। उत्तरकाशी की सुरंग में फंसे 41 मजदूरों की सुरक्षित वापसी के लिए प्रार्थना का दौर जारी है। उज्जैन के महाकाल मंदिर में की गई विशेष पूजा। कालाकोट में शहीद 5 जवानों को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल मनोज सिन्हा और सेना ने दी श्रद्धांजलि। श्रद्धांजलि के बाद शहीद जवानों का पार्थिव शरीर पैतृक गांव के लिए रवाना हुआ। राजौरी ऑपरेशन में captain MV Pranjal, captain Shubham, हवलदार अब्दुल माजिद, नैनीताल के रहने वाले लांस नायक संजय बिष्ट और अलीगढ़ के पैराट्रूपर सचिन लौर हुए हैं शहीद।
जम्मू में डोगरा फ्रंट के लोगों का पाकिस्तान पर भड़का गुस्सा। राजौरी एनकाउंटर में शहीद हुए जवानों को नमन कर पाक सेना के खिलाफ की नारेबाजी। राजस्थान में कल 199 विधानसभा सीटों पर वोटिंग, सभी सीटों पर मतदान की पूरी तैयारी, बनाए गए हैं 51,507 मतदान केंद्र। राजस्थान में कल होने वाली वोटिंग से पहले सीएम अशोक गहलोत की अपील, कहा लोकतंत्र का पर्व है चुनाव, लोग अपने मताधिकार का जरूर करें इस्तेमाल। राजस्थान में डोर टू डोर कैंपेन में जुटे प्रत्याशी, टोंक में सचिन पायलट ने मोर्चा संभाला, बोले किसी नेता को मेरी चिंता करने की आवश्यकता नहीं, जनता मेरे साथ। तेलंगाना चुनाव के लिए बीजेपी ने झोंकी ताकत, हैदराबाद पहुंचे राजनाथ सिंह, कहा राज्य में बीजेपी की सरकार बनते ही भ्रष्टाचारी जाएंगे जेल। तेलंगाना के निजामाबाद से अमित शाह की हुंकार, सरकार बनने पर 4% मुस्लिम आरक्षण काट कर ओबीसी को देंगे रिजर्वेशन। राहुल गांधी पर विवादित बयान देने का आरोप, चुनाव आयोग ने कल शाम 6 बजे तक राहुल से मांगा है जवाब, केंद्रीय चुनाव आयोग ने जारी किया है नोटिस। राहुल गांधी को चुनाव आयोग की नोटिस पर बोले रविशंकर प्रसाद, कहा राहुल को देना चाहिए जवाब, सामान्य शिष्टाचार भी भूल चुके हैं राहुल गांधी। महाराष्ट्र कांग्रेस के अध्यक्ष नाना पटोले के विवादित ट्वीट पर भड़की बीजेपी, कहा यह इनका दिवालियापन दर्शाता है, 2024 में जनता इसका दंड जरूर देगी। तेलंगाना में पुलिस अधिकारी को धमकाने का आरोप, एमआईएम नेता अकबरुद्दीन ओवैसी को पुलिस ने जारी किया है नोटिस। डीए मामले को लेकर कर्नाटक सरकार का बड़ा फैसला, डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार के खिलाफ सीबीआई जांच वापस लेने के प्रस्ताव को मंजूरी दी। बैंकॉक में विश्व हिंदू कांग्रेस सम्मेलन में मोहन भागवत बोले, दुनिया एक परिवार है और हम हर किसी को आर्य बनाएंगे। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत के बयान पर कांग्रेस का हमला, उदित राज बोले भारत के लोगों को चाहे मूर्ख बना ले, पूरी दुनिया मूर्ख नहीं बने। आज अयोध्या दौरे पर मुख्यमंत्री Yogi Adityanath hot cooked meal योजना का किया शुभारंभ, हनुमान गढ़ी मंदिर में पूजा अर्चना भी की। 1.25 लाख करोड़ की डिफेंस डील को रक्षा मंत्रालय से जल्द मिलने वाली है मंजूरी, प्रस्ताव में एक aircraft carrier, Tejas fighter jet और अटैक हेलीकॉप्टर शामिल। 75 साल पूरे होने पर अंबाला में वायुसेना का एयर शो, आसमान में राफेल जगुआर ने दिखाई दम, आकाशगंगा और सूर्य किरण टीम भी ले रही है हिस्सा। भारत ऑस्ट्रेलिया नेतृत्व संवाद में विदेश मंत्री जयशंकर बोले, समुद्र से लेकर अंतरिक्ष तक हमारी भागीदारी, हर क्षेत्र में रिश्ते और मजबूत हुए हैं। मुंबई एयरपोर्ट को बम से उड़ाने की धमकी, मेल भेजने वाले ने धमकी टालने के लिए 10 लाख डॉलर देने की मांग रखी, केस दर्ज हुआ।
असम के गुवाहाटी में एसटीएफ ने 11 करोड़ से ज्यादा की ड्रग्स पकड़ी, 2 महिला तस्कर समेत 4 लोगों को गिरफ्तार किया गया। महाराष्ट्र के ठाणे से 300 रुपए चोरी के इल्जाम में नाबालिग के साथ बेरहमी, मारपीट के बाद बिना कपड़े के इलाके में घुमाने का आरोप है। दिल्ली की आबोहवा में सुधार नहीं, अब भी कई इलाकों में AQI 400 के पार है, सांस लेने में लोगों को दिक्कत। अफगानिस्तान ने दिल्ली में अपने दूतावास को हमेशा के लिए बंद किया, कहा भारत सरकार की लगातार चुनौतियों की वजह से फैसला लिया गया।